दोस्तों देशी मुर्गियों पर सरकार की ओर से एक लाग से नो लाग रूपे का लोन दिया जा रहा है अगर आप भी अपने इस वेबसाइब में देशी मुर्गियों का वेबसाइब सुरू करना चाते हैं तो केंदर सरकार की ओर से एक लाग से नो लाग रुपे का लोन आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा लेकिन ये मुर्गिया अलग-अलग किसम की होती है ज्यादा पैदावार वाली मुर्गिया अलग होती है और कम पैदावार वाली कम होती है मुर्गया अलग-अलग किसम की होती है आपको देखकर ही मुर्गी पालन शुरू करना चाहिए क्योंकि कुछ मुर्गया ऐसी है जो दिन में कम से कम आठ से दस अंडे परती दिन के इसाब से दे देती है और कुछ मुर्गियों का मीट भी ज्यादा उप्योग में लिया जाता है तो आप इसकी जानकरी के लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्सन में दिया वाए उसको चेक कर सकते हैं उसको चेक करेंगे तो आपको अलग-अलग किस्म की मुर्गियों के बारे में भी बताया गया है क्योंकि सरकार की ओर से मुर्गी पालन व्यवसाई आज 2023 में काफी बूम पर है क्योंकि लोग ज्यादा तर अपने खुद का व्यवसाई सुरू करना चाहते हैं और खुद के व्यवसाई में अगर सबसे इंपोर्टेट बताएं तो जो ग्रामिन क्षेतर के लोन है उसमें काफी चर्चित मुर्गी पालन लोन है और मुर्गी पालन लोन काफी बेस्ट बताया गया है क्योंकि इसमें कम लागत पर आपको ज्यादा पैदावार हो सकती है और परतेख परिवार इस व्यवसाई को सुरू कर सकता है क्योंकि सरकार के ओर से आप सभी को लोन तो अवस्य मिल रहा है और लोन की ब्याज रेट भी कम पर है क्योंकि 4% ब्याज में आपको लोन मिल जाएगा और अगर आपने पसु किसान क्रेडिट काइड बना लिया है तो 2023 में बहुत ही आसानी से आपको लोन मिल सकता है चलिए लोन की योगिता क्या है और कौन सी बैंक इसके मादम से आपको लोन देगी इसके बारे में जानते हैं तो आपको लोन की योगिता 18-25 साल उमर होनी चाहिए और आपके पास जमीन होना जरूरी है जमीन चाहिए आपको 0.5 हेक्टियर मतलब आदा हेक्टियर जमीन है तो भी आप इस मुर्गी पालन को सुरू कर सकते हैं और बैंक की बात करें तो जिस बैंक में आपका बैंक अकाउंट है उसी बैंक में आपको लोन मिल जाएगा और लोन की ज़्यादा जंजट नहीं रहेगी एक लाग से 9 लाग का लोन आपको आसानी से मिल सकता है लेकिन इसके लिए कम से कम आपके पास 500 मुर्गियों से आप इस वेवजाय को सुरू कर सकते हैं अगर 9 लाग का लोन लेना है तो कम से कम आपके पास 500 मुर्गिया होना जरूरी है तब जाकर आपको लोन दिया जाएगा तो 4% पर आपको लोन केंदर सरकार के ओर से मिल जाएगा अब चाहिए आप कोई भी राजे से हो चाहिए राजस्तान हो मारियाना, मदे परदेश, गुजरात, उतर परदेश, बिहार कोई भी राजे से हो सबी राजियों में आपको केंदर सरकार के ओर से मुर्गी पालन लोन दिया जा रहा है मुर्गी पालन लोन के अलावा आप पेपर प्लेट वेवसाई भी सुरू कर सकते हैं इसका वीडियो भी हमारे इस चैनल पर आपको मिल जाएगा साथ में आप गाए, बेह, से बकरी जैसा पालन अगर सुरू करना चाहते है क्योंकि ग्रामिन्ट क्षेतरों के नागरिक जो बेरोजगार है उनके लिए हमारा मकसद है कि हर परकार की रोजगार उनके बारे में बताएं ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जो ग्रामिन्ट क्षेतरों से जुड़ेवे उनके पास रोजगार के साथन हो इसके लिए हमने इस मुर्गी पालन वेवसाई को एक बार फिर से सलेक्ट किया है ताकि मुर्गी पालन लोन से समंदित किन लोगों को अगर अधूरी जानकरिया है तो इस चैनल पर आपको आसानी से उपलब्द हो जाएगी उमीद करते हैं आपको बताएगी जानकरिया अच्छी दरे कलियर हो गी है इसके अलावा आपकी कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में पूछे